Decision making under uncertainty, तो यहाँ पे सेकंड मेथड है Criterion of Optimism. देखिए Optimism का मतलब होता है hopefulness and confidence about the future. यहाँ पे क्या होता है कि आप जो है, अ, कॉन्फिडेंस होते हो फ्यूचर के बारे में लेकर, यानी कि अगर आपको लगता है कि प्रॉफिट होगा इन फ्यूचर, प्रॉफिट होगा, इसके बारे में कॉन्फिडेंट हो, तो आप जहाँ पे मैक्सिमम प्रॉफिट जिस स्ट्रेटजी से मिल रहा होगा उस स्ट्रेटजी को सिलेक्ट करने की कोशिश करते हो। इसी तरीके से अगर कहीं किसी में चीज़ में कॉस्ट इन्वॉल्व हो रहा है तो आप ऐसी स्ट्रेटजी को चूज करोगे जिसमें सबसे कम कॉस्ट लग रही हो। क्लियर? तो ये क्या है, Optimism है, यानी कि यहाँ पे आप होपफुल होते हो, कॉन्फिडेंस होते हो फ्यूचर के इवेंट के बारे में। तो आपको पता है कि प्रॉफिट हो रहा है तो आप सबसे ज़्यादा प्रॉफिट ग्रैब करना चाहते हो। आपको पता है कि अलग-अलग स्ट्रेटजी हैं जिसमें कॉस्ट लगेगी तो आप सबसे कम कॉस्ट को ग्रैब करना चाहते हो। तो ensure to not miss the opportunity to achieve the largest possible profit और द लोवेस्ट पॉसिबल कॉस्ट, यानी कि अगर प्रॉफिट की बात हो तो लार्जेस्ट पॉसिबल प्रॉफिट को ग्रैब करना चाहते हैं, वहीं पे अगर कॉस्ट की बात हो तो लोवेस्ट पॉसिबल कॉस्ट को जो है वो सिलेक्ट करना चाहते हैं। तो ऐसी स्ट्रेटजी जिससे ज़्यादा प्रॉफिट आएगी उसको सेलेक्ट करना चाहते हैं और ऐसी स्ट्रेटजी जिससे कम कॉस्ट आएगी उसको सिलेक्ट करना चाहते हैं Optimism के केस में। तो यहाँ पे दो मेथड होता है, एक Maximax criterion होता है और दूसरा है Minimin criteria. तो Maximax criteria कब जाएगा, जब पे ऑफ मैट्रिक्स होगा, यानी कि जब आपको जो है प्रॉफिट वाला मैट्रिक्स होगा, पे ऑफ मैट्रिक्स दिया रहेगा, तो वहाँ पे आप Maximax criterion यूज़ करेंगे। क्यों? क्योंकि भाई किसी का भी एम क्या होगा कि प्रॉफिट को, अ, इंक्रीज करें, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट को ग्रैब कर सके। वहीं पे जब Minimin criteria आएगा तो आपको जो है कॉस्ट मैट्रिक्स रहेगा, तो कॉस्ट मैट्रिक्स के केस में क्या होगा कि सबसे कम जिसमें कॉस्ट लग रहा है उसको सिलेक्ट किया जाए। क्लियर? तो यहाँ पे क्या होता है कि max of maximum profit of all strategy, यानी कि हर स्ट्रेटजी जो प्रॉफिट दे रही होगी उसमें से जो सबसे ज़्यादा प्रॉफिट दे रही होगी स्ट्रेटजी उसको जो है हम यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं। यानी कि हर स्ट्रेटजी का पहले हम मैक्सिमम ढूंढेंगे, फिर चार स्ट्रेटजी है तो चारों का मैक्सिमम ढूंढेंगे, फिर चारों में से जो सबसे ज़्यादा होगा उसको जो है सिलेक्ट कर लेंगे। तो applicable in case of profit. तो Maximax criterion कब होगा, जब आपके पास पे ऑफ मैट्रिक्स दिया होगा, प्रॉफिट मैट्रिक्स दिया गया होगा। वहीं पे दूसरा क्राइटेरिया है that is Minimin criteria. तो Minimin criteria में क्या होगा, सपोज करिए कि चार स्ट्रेटजी है तो हर स्ट्रेटजी में सबसे कम कॉस्ट होगा उसको सिलेक्ट किया जाएगा, फिर चारों स्ट्रेटजी में जो सबसे कम होगा उसको सिलेक्ट कर लिया जाता है, जो है फाइनल सिलेक्शन उसको माना जाता है। तो Minimin criterion, minimum of minimum cost of all strategies, और ये कब एप्लीकेबल होगा, जब आपको कॉस्ट मैट्रिक्स दिया गया होगा। क्लियर? तो एग्जाम्पल लेके हम समझते हैं दोनों ही केस को, Maximax को और Minimin को समझते हैं। तो सबसे पहले हम Maximax criteria देखेंगे। तो अब सपोज करिए कि आपको जो है एक पे ऑफ मैट्रिक्स दिया गया है कुछ इस तरीके से। यहाँ पे क्या है कि जो इन्वेस्टर है उसको जो है तीन जगह, तीन ऑप्शन है उसको अपने पैसे को इन्वेस्ट करने के लिए, बॉन्ड में, स्टॉक में, म्यूचुअल फंड में। और इकोनॉमी आगे चल के ग्रो हो सकती है, स्टेबल हो सकती है या फिर डिक्लाइन हो सकती है, जो कि अनसर्टेन है, यानी कि ग्रो करेगी, डिक्लाइन करेगी, स्टेबल रहेगी, वो अनसर्टेन है। तो अब जो इन्वेस्टर डिसाइड करना चाहता है कि वो बॉन्ड में इन्वेस्ट करे, स्टॉक में इन्वेस्ट करे, फिर म्यूचुअल इन्वेस्ट, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करे। क्लियर? तो यहाँ पे आपको जो है पे आउट दिया गया है, पे ऑफ मैट्रिक्स दिया गया है। तो अब यहाँ पे Maximax criterion लगेगा। क्लियर? कौन सा क्राइटेरिया लगेगा, Maximax। क्यों? क्योंकि यहाँ पे प्रॉफिट की बात हुई तो मैक्सिमम प्रॉफिट को ग्रैब करना चाहेंगे। तो देखिए सबसे पहले आप बॉन्ड को देखेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, मैक्सिमम को निकाला जाएगा, हर स्ट्रेटजी का जो है मैक्सिमम निकाला जाएगा। तो बॉन्ड जो है मैक्सिमम वैल्यू क्या है बॉन्ड की? ग्रोइंग, अगर इकोनॉमी ग्रो करती है तो मैक्सिमम 45 का जो है यहाँ पे आपको प्रॉफिट हो सकता है। वहीं पे अगर आप स्टॉक में इन्वेस्ट करेंगे तो उस केस में जो मैक्सिमम प्रॉफिट होगा वो कौन सा होगा? 70 का होगा। देखिए 45, 40 और 5 में से 45 ज़्यादा है। स्टॉक के केस में देखें तो 70, 30 और माइनस थर्टीन है तो वहाँ पे 70 ज़्यादा है। इसी तरीके से म्यूचुअल फंड का देखें तो म्यूचुअल फंड में जो है मैक्सिमम वैल्यू क्या है? 53, यानी कि मैक्सिमम प्रॉफिट क्या है? 53। तो यहाँ पे आपने 53 को लिख दिया। अब देखिए मैक्सी मैक्स है, मैक्सी मैक्स यानी कि हर आपने हर स्ट्रेटजी का मैक्सिमम वैल्यू निकाल लिया। अब इसका मैक्सिमम निकालेंगे यानी कि 45, 70 और 53 का मैक्सिमम वैल्यू निकालेंगे तो 45, 70 और 53 में सबसे ज़्यादा कौन सा है? 70 है। क्लियर। तो यहाँ पे जो आपका डिसीजन क्या हो जाएगा कि आप जो है स्टॉक में इन्वेस्ट करोगे। The investor will invest in stocks according to maximax criterion. क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपने पहले हर स्ट्रेटजी का मैक्सिमम वैल्यू निकाला, फिर उन अलग अलग स्ट्रेटजी के जो मैक्सिमम वैल्यू आए उसका मैक्सिमम लिया आपने, तो that is maximax criterion. अब नेक्स्ट एग्जांपल लेते हैं कॉस्ट मैट्रिक्स का। तो आप सपोज करिए कि आपके सामने एक कॉस्ट मैट्रिक्स दिया गया है कुछ इस तरीके से, जहां पे एक फार्मर है उसको ये डिसाइड करना है कि वो कौन सा क्रॉप ग्रो करे जिसमें कि सबसे कम कॉस्ट आएगी, क्रॉप वन, क्रॉप टू या फिर क्रॉप थ्री को। अब यहाँ पे जो है रेन का जो है उसको अनसर्टेनिटी है कि रेन ज़्यादा होगी, नॉर्मल होगी या फिर लो होगी। तो यहाँ पे जो है आपको कॉस्ट मैट्रिक्स दे दिया गया है कि रेन ज़्यादा होगी तो क्या कॉस्ट आएगी, रेन कम होगी तो क्या कॉस्ट आएगी, और रेन नॉर्मल होगी तो क्या कॉस्ट आएगी क्रॉप वन और क्रॉप टू और क्रॉप थ्री को उगाने में। क्लियर। तो आपको जो है कॉस्ट मैट्रिक्स दे दिया गया है। तो अब यहाँ पे कॉस्ट को कम से कम कॉस्ट वाले को चूज करना है, तो यहाँ पे कौन सा क्राइटेरिया यूज करेंगे? Minimin criterion यूज करेंगे ऑप्टिमिस्ट के केस में। क्लियर। तो यहाँ पे क्या करेंगे आप मिनिमम वैल्यू को फाइंड आउट करेंगे पहले सारी स्ट्रेटजीज का। तो क्रॉप वन का जो है मिनिमम वैल्यू क्या है आप देखेंगे तो हाई में आप देखेंगे क्रॉप वन की वैल्यू क्या है फाइव, वो मिनिमम है। उसके बाद चालीस और पैंतालीस है तो फाइव को आप यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे। इसी तरीके से क्रॉप टू की मिनिमम वैल्यू ढूंढेंगे यानी कि मिनिमम कॉस्ट को ढूंढेंगे तो क्या है थर्टीन है। इसी तरीके से क्रॉप थ्री का जो है आप जो है मिनिमम कॉस्ट को फाइंड आउट करेंगे तो यहाँ पे क्या है क्रॉप थ्री का फोर है। तो यह आपने क्या किया हर स्ट्रेटजी का यानी कि हर क्रॉप के लिए आपने जो है यहाँ पे मिनिमम वैल्यू मिनिमम कॉस्ट को सिलेक्ट कर लिया। अब मिनी मिन है यानी कि मिनिमम का भी मिनिमम है, तो मिनिमम आपने सभी स्ट्रेटजी का ढूंढ लिया। अब इसका जो है मिनिमम ढूंढेंगे तो यहाँ पे क्रॉप वन का फाइव है, क्रॉप टू का थर्टीन है, क्रॉप थ्री का फोर है। तो यहाँ पे मिनिमम कौन सा हो गया क्रॉप थ्री यानी कि फोर हो गया। तो जो यहाँ पे फार्मर है वो कौन सा स्ट्रेटजी चूज करेगा क्रॉप थ्री, यानी कि वो क्रॉप थ्री को जो है ग्रो करने के लिए आगे जाएगा। तो the farmer will grow crop three according to minimin criterion. Clear. तो मैक्सीमैक्स में क्या होता है कि हर स्ट्रेटजी का मैक्सिमम आप जो है प्रॉफिट ढूंढेंगे, फिर जो अलग अलग स्ट्रेटजी का मैक्सिमम प्रॉफिट है उसमें से मैक्सिमम को सेलेक्ट कर लेंगे। इसी तरीके से Minimin में क्या होता है कि हर स्ट्रेटजी का मिनिमम कॉस्ट को ढूंढेंगे, फिर जो अलग अलग स्ट्रेटजी का मिनिमम कॉस्ट आया है उसमें से मिनिमम को सबसे जो मिनिमम होगा उसको जो है आप सेलेक्ट कर लेते हैं। तो that is criterion of optimism, minimin and maximax. Wish you all the best, keep watching.